हाँ जी, तो value ladder एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी है। क्या है, आप अपने बिजनेस के लिए कैसे यूज़ कर सकते हो, आज इसी के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है गुरशरण सिंह और आप देख रहे हो Easy Digital Marketing. तो सबसे पहले समझते हैं कि value ladder होता क्या है। तो value ladder का मतलब होता है कि सीरीज़ ऑफ ऑफर्स बनाना, ठीक है, सीरीज़ ऑफ ऑफर्स बनाना जो आप अपने प्रोडक्ट या सर्विस के लिए लोगों को दोगे। इसका मतलब समझते हैं एक एक सिंपल सा एग्जांपल लेके, इसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आप कोई भी बिजनेस करते हो प्रोडक्ट्स का या सर्विसेज का, तो किस तरीके से आप अपने लिए एक value ladder बना सकते हो। तो पहली चीज़ है value ladder है क्या। Value ladder का मतलब होता है कि फॉर इंस्टेंस आप एक डेंटिस्ट के पास जाते हो, डेंटिस्ट को आप कहते हो कि यार कैविटी हो गई दांतों में, वो कहता है ठीक है, वो क्या ठीक करता है थोड़ा जो जो अपना इलाज है वो करके आपको बोलता है। तो आप जैसे जाने लगते हो आपको वो बोलता है कि अरे ज़रा आप ना आपका थोड़े से ना येलोइश हैं जो दांत है सारे, तो आप इनकी वाइटनिंग करवा लो। तो जो आपने पहले कैविटी हटवाई है उसके एग्जांपल के लिए मान लेते हैं हम हज़ार रुपये में आपका इलाज हो गया, ठीक है। तो आप बोलते हो अच्छा वाइटनिंग कितने की है, तो आप वो बोलता है कि वाइटनिंग आपको पड़ेगी दो हज़ार रुपये की, तो आपके दांत बिल्कुल बढ़िया हो जाएंगे। तो आप कहते हो अच्छा ठीक है। तो आप घर आते हो देखते हो यार कैविटी तो हट गई, अब वाइटनिंग देखते हैं, वाइटनिंग अगर मैं करा लूँगा तो यार दो हज़ार और लगेंगे बट बढ़िया हो जाएंगे दांत। तो आप दो चार दिन, हफ्ते बाद, दस दिन बाद दोबारा जाते हो और वाइटनिंग करवा लेते हो। तो जैसे ही वाइटनिंग के बाद आप उसके रिजल्ट देखते हो, आप कहते हो यार बढ़िया है। तो जैसे ही आप जाने लगते हो उसके डेंटिस्ट के क्लिनिक से, तो वो आपको बोलता है कि यार आपने वाइटनिंग करा ली बट आपके दो दांत ना थोड़े टेढ़े हैं या आपका एक दांत एक थोड़ा सा टेढ़ा है, तो आप इसकी स्ट्रेटनिंग करा लो, स्ट्रेट करा लो दांत। तो आप बोलोगे अच्छा एक दांत का कितना लगता है, तो वो बोलेगा तीन हज़ार लगेंगे बस, उसके बाद आपका काम सेट हो जाएगा। तो आप कहते हो चलो ठीक है। महीना डेढ़ महीना हुआ, आप देखते हो यार दांत सफ़ेद भी हो गए, कैविटी भी नहीं है, अभी एक दांत टेढ़ा है, अगर इसको सीधा करा लूँ बढ़िया स्माइल हो जाएगी मेरी। तो आप महीने डेढ़ बाद जाके उससे दांत भी सीधा करवा लेते हो। अब वो जब आप जाने लगते हो क्लिनिक से, तो आपको एक सेल पिच और मारता है कि आप मेरे से मेंबरशिप ले लो, वो हर महीने क्या खाना है या क्या क्या चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो, आप मेरी पूरी ये तीन महीने की मेंबरशिप ले लो, आपको मैं हर मंथ बताता रहूँगा और आपका फ्री चेकअप होता रहेगा। तो आप बोलोगे अच्छा मेंबरशिप कितने की है, वो बोलेगा छः हज़ार रुपये की मेरी मेंबरशिप है, तो दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, एग्जाम्पल ले रहे हैं, ज़्यादा भी वैल्यू हो सकती है। तो आप बोलोगे ठीक है यार, तीन महीने तक कोई भी दिक्कत होगी अगर तो मुझे पता लग जाएगा कैसे कैसे दांतों को ठीक रखते हैं, तो एक बार मुझे तीन महीने में ये सब कुछ सिखा देगा, उसके बाद मैं लाइफ टाइम अपने दांत ठीक रख पाऊँगा। इससे क्या होता है, सीरीज़ ऑफ ऑफर्स बनाए उस बंदे ने। उसका जो मेन ऑफर था आपको मेंबरशिप ही करना था, बेच बेचना, आपका मेंबरशिप ही बेचना चाहता था वो। हर कस्टमर को वो यही हाई जो उसकी टिकट का प्रोडक्ट या सर्विस है, वो उसका बेसिकली सर्विस है, हाई टिकट सर्विस ही आप बेचना चाहते हो जिसमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होता है।
बट आप डायरेक्टली नहीं बेच सकते, तो आपको सीरीज़ ऑफ ऑफर्स बनाने पड़ते हैं। पहले आप ट्रस्ट जीतते हो, उसके बाद छोटे ऑफ़र के साथ, फिर थोड़ा बड़ा ऑफ़र देते हो, देन उससे बड़ा। तो ये जो सीरीज़ ऑफ ऑफर्स होते हैं प्राइस पॉइंट के बेसिस पे और जितना मार्जिन होता है आपका उसके बेसिस पे आप ये जो लैडर चढ़ते जाते हो इसको बोलते हैं value ladder. अब हर ऑफ़र में कम वैल्यू होगी तो फिर कम प्राइस पॉइंट होगा, ज़्यादा वैल्यू होगी तो फिर क्या होगा, ज़्यादा प्राइस पॉइंट होगा। तो आप अपना जो भी प्रोडक्ट या सर्विस है उसको वैल्यू देखो वो कितनी ऐड ऑन करता है कस्टमर की लाइफ के हिसाब से, उतना प्राइस आपको रखना चाहिए। और अगर ज़्यादा वैल्यू है और ज़्यादा टाइम तक वो चीज़ चलती है तो आप ज़्यादा चार्ज कर सकते हो। अगर कम है, बहुत छोटा है, आप रिप्लेसेबल हो, आपका प्रोडक्ट सर्विस रिप्लेसेबल है ईजिली, तो फिर आप कम वैल्यू के हिसाब से कम प्राइस चार्ज करते हो। तो ये होता है value ladder. तो आप भी अपने बिजनेस के लिए कर सकते हो ये चीज़। और एग्जांपल के लिए अगर मैं digital marketing में हूँ तो मैं पहला एक फ्री ऑफ़र दे सकता हूँ कि आप मेरी ये फ्री वीडियो देखो, आपको पता लग जाएगा एस वगैरह क्या होता है, सोशल मीडिया क्या होता है। देन मैं उन्हें एक ऑफ़र दे सकता हूँ कि हम आपका सोशल मीडिया हैंडल करेंगे अकाउंट। एग्जाम्पल के लिए, मैं ये सब करता नहीं हूँ बट एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। तो मान लो मैं कहता हूँ कि मैं मैं इतनी छोटी वैल्यू पे लेके चलते हैं, दो हज़ार में पर मंथ आपका काम कर दूंगा। मैं बिल्कुल नहीं करता वैसे दो हज़ार में, <laughs> एग्जाम्पल के लिए बता, तो दो हज़ार में मैं आपके सारे सोशल मीडिया हैंडल्स आपके वो कर लूँगा, हैंडल कर दूँगा सोशल मीडिया अकाउंट्स। और उसके बाद मैं कहता हूँ कि अब आप पोस्टिंग के साथ साथ एड्स चलवा लो, हज़ार रुपये और ऐड करवा लो, तीन हज़ार में मैं आपकी सारी एड्स रन कर दूँगा। तो धीरे धीरे बेसिकली प्राइस के हिसाब से आप अपनी जो है चेंज करते रहते हो, वैल्यू के हिसाब से प्राइस चेंज करते हो और बढ़ाते जाते हो अपने ऑफर को उसकी वैल्यू के हिसाब से और प्राइस पॉइंट के हिसाब से। इसी को बोलते हैं value ladder. अपने बिजनेस में भी आप ये चीज़ें कर सकते हो। तो आई होप ये वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक और शेयर जरूर करना, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं ऐसी digital marketing related tricks, tips और टॉपिक्स कवर करता रहूँगा जो आपको आपका करियर एनहांस करने में मदद करेंगी। साथ ही साथ अगर आपका कोई बिजनेस है तो उसे ग्रो करने में भी मदद करेंगी। साथ ही अगर आप मुझसे digital marketing का कोर्स करना चाहते हो तो आप मेरा Digital Hawk करके पेज है, उसमें उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा और इस कोर्स का नाम Digital Hawk है, तो जाके आप वहाँ पे क्वेरी फिल कर सकते हो, इसके रिगार्डिंग आपको कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। तो तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए थैंक्स यार, बाय।